हेलो, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों को जो बताने जा रहा हूँ वो है क्लास सेवन का एक टॉपिक जिसका नाम है द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री। आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा। जो आज हम लोग टॉपिक बात करने वाले हैं उसका नाम क्या है, तो उस नाम है द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री। तो आइए बगैर समय को नष्ट किए हुए हम लोग देख लेते हैं कि द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री में हम लोगों को पढ़ना क्या-क्या है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं, है ना। तो आप लोगों के स्क्रीन पे अभी तुरंत खुल रहा है एक पीडीएफ फाइल जिसका नाम क्या है, द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री। आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा, है ना। आप लोगों को ये दिखाई भी दे रहा होगा है कौन से क्लास का, तो देख लें ये है क्लास सेवन का। आप लोग यहाँ देख सकते हैं है कौन से क्लास का, तो ये है क्लास सेवन का। सब्जेक्ट है साइंस, चैप्टर है नंबर फर्स्ट और टॉपिक है द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री। आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा आपके स्क्रीन पे। तो आप लोगों को करना क्या है कि आज इसी को पढ़ना है। सबसे पहले लिखा हुआ है कि find the valency of the underline digit, मतलब क्वेश्चन नंबर हम लोग कौन सा पढ़ रहे हैं, बी देख रहे हैं, है ना। तो आज हम लोग इसी क्वेश्चन को पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर बी को पढ़ेंगे हम लोग, है ना। यहाँ लिखा हुआ है कि फाइंड द वैलेंसी, आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के अगर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा तो, कि find the valency of the underline elements और radicals in which the following compounds, है ना। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या है। तो लिखा हुआ है कि एलिमेंट्स का और या फिर आपको जो रेडिकल्स दिया हुआ है उसका आपको क्या खोजना है, आपको खोजना है वैलेंसी, वैलेंसी। चलिए इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं किसका। लिखा हुआ है यहाँ पे पहला वो है B A C L two. आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा B A C L two, जिसको हम लोग कहते क्या हैं, कहते हैं बेरियम क्लोराइड, है ना। लिखने में आज नहीं बन रहा है मुझे। इसको कहते क्या है, तो इसको कहते हैं बेरियम क्लोराइड कहते हैं, बेरियम क्लोराइड कहते हैं ये बेरियम क्लोराइड। अब है यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं कि valency of barium is two. ये मैंने सॉल्यूशन कर दिया है यहाँ पर, लेकिन इसको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, आप लोग देखने का प्रयास करिएगा तो आप लोगों को दिखाई देगा, है ना। ये है बी ए और ये है आपका सी एल, तो सी एल का वैलेंसी होता है वन और बी ए का वैलेंसी होता है टू। ट्रांसपोज होगा तो बी ए चला आएगा वन के साथ और सी एल चला आएगा टू के साथ, तब जाकर जो फॉर्मूला बनेगा वो फॉर्मूला बनेगा आपका B A C L two, ये बनेगा आपका फॉर्मूला। इसका मतलब है कि बेरियम का जो आपका है, ये सॉरी ब्रो, ये बे, ये जो है आपका बेरियम, ये बेरियम का जो आपका है वैलेंसी कितना होगा, तो वैलेंसी होगा टू। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं इसको। फिर है पी सी एल थ्री, है ना। पी सी एल थ्री में जो फॉस्फोरस का वैलेंसी है वो क्या है, तो वो है थ्री। आप लोग अपने अपने स्क्रीन पे देखेंगे आपको दिखाई दे रहा होगा कि पी सी एल थ्री जो है, पी सी एल थ्री में वैलेंसी जो है फॉस्फोरस का वो कौन सा है, तो वैलेंसी है थ्री।
इसके बाद है पी सी एल फाइव, इसमें जो फास्फोरस का वैलेंसी है वो कौन सा है, तो फाइव है। आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। आप लोगों को मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप लोग देख सकते हैं वो चीज़ कि क्या होगा कि आप लोगों को मैंने कुछ दिन पहले एसिडिक और बेसिक, है ना, एसिडिक और बेसिक रेडिकल्स के बारे में मैंने बताया है। मैंने आपको क्या बताया है, तो मैंने बताया है आपको एसिडिक और बेसिक रेडिकल के बारे में बताया है। साथ में मैंने आपको बताया है मॉलिक्यूलर फार्मूला भी लिखने को। साथ में हमने आपको क्या बताया है, बताया है मॉलिक्यूलर फार्मूला भी लिखने को। तो आप लोगों को करना क्या है कि आप लोगों को मॉलिक्यूलर फार्मूला जो मैंने लिखना बताया है, अगर उस वीडियो को आप लोग फिर से देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि किसका वैलेंसी कौन होता है। चलिए एन एस थ्री में जो है आपका नाइट्रोजन का जो वैलेंसी है वो कौन सा है, थ्री आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। अगर आप लोगों को किसी प्रकार का डाउट हो तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप पे मुझसे वो पूछ सकते हैं। इसके बाद है M G S O four, इसमें आपको बताना है सल्फेट का वैलेंसी। क्या बताना है, तो आपको बताना है सल्फेट का वैलेंसी बताना है। तो सल्फेट का जो वैलेंसी है वो क्या होता है, तो वो होता है टू। आप लोग अपने अपने स्क्रीन पे देखेंगे कि सल्फेट है ना, सल्फेट का जो वैलेंसी होता है वो क्या होता है, तो वो टू होता है। सल्फेट का वैलेंसी क्या होता है, टू होता है। इसके बाद है कैल्शियम कार्बोनेट। तो कार्बोनेट में, कैल्शियम कार्बोनेट में आपको कार्बोनेट का वैलेंसी बताना है। तो कार्बोनेट का वैलेंसी क्या है, तो कार्बोनेट का वैलेंसी है टू। आप लोगों के आपके स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा। <coughs> चलिए कुछ आगे चलते हैं हम लोग। अब हम लोगों को देखना है इस सवाल में यहाँ एन ए टू ओ। तो याद रखेंगे कि हम लोग सोडियम का वैलेंसी क्या होता है, तो वो होता है वन। सोडियम का वैलेंसी क्या होता है, तो वो होता है वन होता है। कैसे, जो मैं समझा देता हूँ इसको। मैं समझाने के लिए आपको क्या करता हूँ, आप खुद देख सकते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है एन ए, यहाँ लिखा हुआ है टू और लिखा हुआ है ओ, इस तरीके से। यहाँ से आप देखिए, यहाँ है एन ए, यहाँ है ओ, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का वैलेंसी क्या होता है टू और सोडियम का वैलेंसी क्या होता है वन। तो आप देख सकते हैं सोडियम चला गया टू के साथ ट्रांसपोज होके और ऑक्सीजन चला आया वन के साथ। तो फॉर्मूला क्या बन गया, फॉर्मूला बन गया एन ए टू ओ। ये फॉर्मूला का फॉर्मेशन हो गया। इसके बाद है सी ए ओ। सी ए ओ के बारे में जानना है, इसको कहते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। इसमें कैल्शियम का वैलेंसी निकालना और कैल्शियम का वैलेंसी क्या होता है, तो वो भी होता है टू। कैसे होता है तो देख लीजिए, अगर सी ए का वैलेंसी टू है, ऑक्सीजन का भी वैलेंसी टू है, तो दोनों एक दूसरे से ट्रांसपोज होगा और फॉर्मूला बनेगा C A two O two. C A two O two का बनेगा। अब टू टू कॉमन फैक्टर के कारण कटेगा तो आपका फॉर्मूला क्या बनेगा, सी ओ। इसका मतलब है कि ये जो कैल्शियम है इसका वैलेंसी क्या होने वाला है, तो वैलेंसी होने वाला है टू। इसमें देखिएगा, इसमें भी बताना है आपको कि कैल्शियम का वैलेंसी क्या होता है, तो कैल्शियम का वैलेंसी क्या होता है, टू होता है, है ना।
चलिए इसके बाद है F E S O four. इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि F E S O four में आपका जो है, इस F E S O four में ये क्या होने वाला है। तो F E S O four में याद रखना है आप लोगों को कि F E S O four या F E C L three, तो आयरन का वैलेंसी दो होता है, है ना, और एक होता है तीन, एक होता है दो और एक होता है तीन। आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कि एक होता है दो और एक होता है कौन सा, तो होता है तीन होता है। दो दो वैलेंसीज होते हैं इसके, है ना, एक होते हैं दो और एक होते हैं तीन। आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा। तो यही से हम लोगों को देखना है। तो आयरन जो है यहाँ पे लिखा हुआ है F E S O four, तो ऐसे कंडीशन में आयरन का वैलेंसी क्या है, तो वो है दो। आप लोगों के आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। फिर है F E C L three, ऐसे कंडीशन में आपका जो वैलेंसी है वो कौन सा है, थ्री। और F E two O three में भी आयरन का वैलेंसी क्या है, थ्री है, है ना। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड में। तो याद रखना है कि हाइड्रोक्साइड का वैलेंसी क्या होता है, वन होता है। मैं फिर से आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि आप लोगों को पता कैसे चलेगा, तो आप लोगों को पता चलेगा कि कुछ दिन पहले मैंने आपको एसिडिक और बेसिक, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, एसिडिक और बेसिक रेडिकल्स के बारे में मैंने बताया था, है ना। उसमें मैंने इन दोनों के वैलेंसी को भी डिस्कस किया था, है ना। आप लोगों के पास पहले का वीडियो का अगर लिंक है तो आप लोग देख सकते हो, अगर नहीं है लिंक तो आप लोग मुझे व्हाट्सअप करें, मैसेज करें, और मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसका लिंक जो है प्रोवाइड जितना जल्दी हो सके करवाया जा सके, ताकि कि आपको समझ में आ सके, है ना। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो हाइड्रोक्साइड लिखा हुआ है, इस हाइड्रोक्साइड का वैलेंसी कितना होता है, तो वो होता है वन। हाइड्रोक्साइड का वैलेंसी कितना होता है, तो वो होता है वन होता है। इसके बाद जो है आप लोग देख सकते हैं कि लिखा हुआ है यहाँ पे A L O H three, है ना, valency of aluminium is three. आप लोग अपने स्क्रीन की ओर देखते रहेंगे, है ना, तो आपको पता चलेगा कि एल्यूमिनियम का वैलेंसी कितना होता है, तो वो होता है थ्री होता है, है ना। इसके बाद अगर भी आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आप मुझे बाद में बताएंगे, ठीक है। बाद में बताने का मतलब ये हुआ कि आप मुझे क्या करेंगे कि व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे और मैं जो है आप सभी छात्रों को क्या करूँगा कि आप सभी छात्रों को मैं इसका नोटिफिकेशन, है ना, जिसको नोटिफिकेशन कहते हैं, मैं आपको उसको देने का प्रयत्न करूँगा, है ना। तो मैं क्या करता हूँ कि थोड़ा सा वीडियो को पॉज कर लेता हूँ, उसके बाद मैं कुछ ही चंद मिनटों में फिर से आपके लिए आता हूँ, है ना। तो आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा जहाँ तक मैंने आपको बताने का प्रयत्न किया। अब आप लोगों को क्या देखना है कि ये जो है आप लोगों को यहाँ एल्यूमिनियम से देखना है कि एल्यूमिनियम में A L O H three में आपको वैलेंसी निकालना है एल्यूमिनियम का, तो वैलेंसी कितना होता है, थ्री होता है। और N A two C O three में वैलेंसी जो सोडियम का होता है वो होता है वन होता है। क्यों होता है, आप लोग जानते हैं कि सी ओ थ्री का वैलेंसी क्या होता है, ये तो होता है टू, तो टू ट्रांसपोज हो गया किसके साथ, सोडियम के साथ, और एन ए का वन ट्रांसपोज हो गया कार्बोनेट के साथ, तो सोडियम का वैलेंसी क्या हो गया, तो हो गया वन। आप लोगों को मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के स्क्रीन पे ये जो चीज़ें हैं आप लोगों को दिखाई दे रही होंगी, है ना। और इसके अलावा भी अगर आप लोगों को कोई चीज़ नहीं समझ में आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले सवाल की ओर। सवाल जो है आपका सी है ना, वो लिखा हुआ है कि answer the following in not more than hundred words, है ना। इसका जो आंसर देना है हमको सौ वर्ड से ज़्यादा में आंसर नहीं देना है, लेकिन सवाल थोड़ा सवाल थोड़ा बड़ा है, इसको हम लोग देख लेते हैं कैसे सवाल है, है ना। इसको हम लोग देख लें, समझ लें, है ना, उसके बाद हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। लिखा हुआ है वाटर कंपाउंड रेडिकल्स। आप लोगों को यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि water compound radicals, compound radicals क्या होता है। इसके बाद है कि give examples of, give examples of few radicals along with their valencies, है ना। कुछ जो है रेडिकल्स का एग्जाम्पल भी देना है जिसमें उसको हमको वैलेंसी भी लिखना है। Also mention some compounds containing compound radicals, कुछ कंपाउंड्स ऐसा भी लिखना है जिसके साथ उसका कंपाउंड रेडिकल कनेक्टेड हो। इसके बाद और सवाल इसी में है कि गिव the valency, आप लोग देख सकते हैं कि give the valency of the parts that make up the compound, इसको भी हमको बताना है। तो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये सारे चीज़, है ना। तो अब हम क्या करते हैं, आंसर हम लोग देख लेते हैं इसका कि आंसर क्या होने वाला है। ऐसा है कि आप लोगों को मैंने आज के वीडियो में क्या दिया है, तो आज के वीडियो में मैंने आपको दिया है क्वेश्चन के साथ मैंने दिया है उसका आंसर। क्वेश्चन के साथ मैंने क्या दिया है, तो मैंने दिया है उसका आंसर। तो आप लोगों को क्या करना है कि इन क्वेश्चन आंसर्स को होमवर्क के तौर पे, है ना, आप लोगों के अपने अपने फेयर कॉपी में, कौन से कॉपी में, तो फेयर कॉपी में नोट करना है और आज शाम शाम तक मेरे व्हाट्सएप पे आप लोगों को सेंड भी करना है। तो ये चीज़ें हैं। चलिए आंसर देख लेते हैं। लिखा हुआ है ऊपर में कि एक group of atoms of two or more elements which behaves like a single atom and has a valency is known as compound radicals. लिखा हुआ है कि वैसा ग्रुप ऑफ एटम दो या दो से अधिक एलिमेंट का जो कि सिंगल एटम जैसा बिहेव करता है और जिसके पास वैलेंसी भी सेम होता है उसको क्या कहा जाता है, तो कहा जाता है क्या, तो कहा जाता है कंपाउंड रेडिकल। एग्जाम्पल आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं। ये एग्जाम्पल्स आपके बुक में भी दिए हुए थे, है ना, मैंने वहीं से इनको लिखा भी है। तो आप लोग ये सारे एग्जाम्पल्स को भी देख लेंगे। साथ में आप लोग करेंगे क्या कि आप लोगों के बुक में यही सब फार्मूला बहुत सारा दिया हुआ है, तो इन फार्मूलाज को आप लोग याद कर लेंगे। इन फार्मूलाज को आप लोग क्या कर लेंगे, याद कर लेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आएगा अच्छे तरीके से, अगर याद कर लेंगे तब। और चलिए यहाँ पे अब लिखा हुआ है कि hydroxide, nitrate, carbonate, sulphate are examples of compound containing compound radical. Hydroxide है, नाइट्रेट है, कार्बोनेट है, सल्फेट है, ये सब जो होते हैं आपके क्या होते हैं, तो ये सब जो होते हैं आपके होते हैं क्या, तो कंपाउंड रेडिकल्स होते हैं। अगला लिखा हुआ है कि compound radical do not exist independently but only as a pair of compounds such as monovalent valency in one. Radicals are hydroxide and Hydroxide and nitrate, carbonate, sulphate are examples of divalent radicals. अब यहाँ से आप लोग एक चीज़ देखें कि आपका जो लिखा हुआ है कि ये जो हाइड्रोक्साइड है, नाइट्र-, नाइट्रेट है, कार्बोनेट है, सल्फेट है, ये सब है क्या कंपाउंड रेडिकल्स है, है ना। वैसा कंपाउंड है जो कि कंपाउंड रेडिकल्स को कंटेन करता है। Compound radical do not exist independently but only as parts of compound such as monovalent valency in one, है ना। जैसे आप लोग देख सकते हैं हाइड्रोक्साइड, इसका वैलेंसी क्या होता है वन, नाइट्रेट है, कार्बोनेट है, सल्फेट है, इसका वैलेंसी क्या होता है तो होता है टू होता है, है ना। तो ये जो है, तो ये था आपका सवाल यहाँ तक। अब जो है डी नंबर क्वेश्चन जो है आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा आपके स्क्रीन पे, डी नंबर क्वेश्चन भी है ना, इसको हम लोग देख लेते हैं। डी नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। डी नंबर क्वेश्चन है complete the following. D number question है कंप्लीट the following, मतलब कि यहाँ पे कुछ ब्लैंक स्पेसेस हैं और इन ब्लैंक स्पेसेस में हमने आंसर भर दिया है। इसका आप लोगों के साथ में क्या किया जाएगा कि बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी शिकायत हो सकता है कि हम लोगों को यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है सर, कि वीडियो नहीं दिखाई दे रहा है अच्छे तरीके से, तो सर वीडियो को किस तरीके से देख के लिखा जाए। तो इसका उपाय ये है कि आप लोग वीडियो को पाउज कर सकते हैं। आप लोग क्या कर सकते हैं कि वीडियो को पाउज कर सकते हैं, वीडियो को पाउज करके भी आप लिख सकते हैं, है ना। अगर इसके अलावे भी आपको समझ में नहीं आता है तो मैं क्या करने वाला हूं कि मैं आज आप लोगों को करूंगा क्या कि मैं दे दूंगा पीडीएफ फाइल अभी आपके ग्रुप में, मैं दे दूंगा क्या, मैं पीडीएफ फाइल दे दूंगा आपके ग्रुप में, और इस पीडीएफ फाइल की सहायता से आप क्या करेंगे कि इनको लिख लेंगे। तो चलिए पहला सवाल देख लेते हैं। पहला सवाल में लिखा हुआ है कि a symbol is an abbreviation of the name of an element, है ना। एलिमेंट के नाम का जो संक्षिप्त रूप होता है उसी को हम लोग कहा कहते क्या है, संकेत कहते हैं, जिसको सिंबल भी कहा जाता है। अगला है कि a molecule of an element और a compound is its is represented by its formula. किसी भी एलिमेंट का मॉलिक्यूल, यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिमेंट का मॉलिक्यूल किसको कहते हैं, तो जैसे एच टू है, है ना, एन टू है, जैसे ओ टू है, तो ये सब जो है एलिमेंट का मॉलिक्यूल है। और कंपाउंड का मॉलिक्यूल कौन है, तो वो है एच टू ओ है, सी ओ टू है, है ना, तो ये कंपाउंड का मॉलिक्यूल होता है। तो इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, तो इसको किया जाता है फॉर्मूला से। तीन नंबर सवाल है कि the valency of the two elements of a binary compound are transposing to obtain its formula. तो जैसे आप लोग जानते हैं कि देखिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एन ए, यहाँ मैं लिख रहा हूँ सी एल, एन ए का वैलेंसी वन और सी ए का वैलेंसी भी वन। ये दोनों क्या करता है कि वैलेंसी को एक दूसरे के साथ ट्रांसपोज करने का काम करता है। ये दोनों करता क्या है, तो एक दूसरे के साथ वैलेंसी को ट्रांसपोज करने का काम करता है। मतलब ये मेथड क्या कहलाता है, तो ट्रांसपोजिंग कहलाता है। चलिए अब अगला देखते हैं। लिखा हुआ है कि atoms are neither lost nor gained in a chemical reaction. कहने का मतलब है कि ना ही एटम का निर्माण होता है और ना ही एटम का विनाश होता है। तो यह है केमिकल रिएक्शन के दौरान। अब अगला सवाल जो ई नंबर है आपके स्क्रीन पे आपको जो दिखाई दे रहा होगा पेज नंबर टू के लास्ट में लिखा हुआ है कि चूज़ द करेक्ट ऑप्शन. मतलब यहाँ पे क्या किया हुआ है कि चार चार ऑप्शन दिया हुआ है, कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है और उन चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपका सही है। तो मैंने क्या किया है कि मैंने जो सही आंसर है सिर्फ उसी को लिखा है। पहला क्वेश्चन है कि which of the following is the symbol of gold. तो सिंबल ऑफ गोल्ड क्या होता है? होता है ए यू। ए यू क्यों होता है? तो गोल्ड को रिप्रेजेंट हम लोग करते हैं ऑरम से। गोल्ड का जो लैटिन नेम है वो क्या है? ऑरम है। और ऑरम को रिप्रेजेंट किससे किया जाता है? तो किया जाता है ए यू से। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, है ना। ये था पहला सवाल। चलिए दूसरे सवाल की ओर हम लोग आ जाते हैं। दूसरा सवाल है कि which of the following is divalent radical. तो आपको याद रखना है कि कौन चार ऑप्शन दिया हुआ है, उसमें से आपको चुनना है कि कौन से एटम आपका वैलेंस रेडिकल का जो होता है वैलेंसी दो होता है। तो उसमें जो मुझे सही लगा वो है कौन सा? तो वो है सल्फेट। क्यों? क्योंकि सल्फेट को कहा जाता है एस ओ फोर और इसका वैलेंसी क्या होता है? तो इसका वैलेंसी होता है टू। अगला है the valency of sulphur in sulphur dioxide is. Sulphur dioxide में जो सल्फर का वैलेंसी होता है वो कौन होता है? टू होता है। चलिए इसके बाद अगला सवाल है कि how many times greater in the valency of N H three. तो देखिए एन एच थ्री में, एन एच थ्री में जो एन का वैलेंसी होता है वो होता है थ्री, है ना। और एच सी एल में, एच सी एल में जो आपका सी एल का वैलेंसी होता है वो होता है वन। तो वन से ये तीन कितना टाइम्स गुणा ज़्यादा बड़ा है? तो आप क्लियरली कह सकते हैं कि ये सर थ्री टाइम्स बड़ा है। तो इसका मतलब है कि आंसर यहाँ पे करेक्ट क्या होगा? थ्री होगा। इसके बाद match the following. Match the following में है कि आपको दो कॉलम दिया हुआ है, कॉलम ए और कॉलम बी, और इन कॉलम्स में आपको क्या करना है कि आपको कॉलम्स के मुताबिक उसका सिंबल लिखना है। तो मैंने उसको सीधे सीधे मिला दिया है, मैंने उसको सीधे सीधे क्या कर दिया है, मिला दिया है, है ना। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं उसको सीधे सीधे मिला चुका हूँ। हीलियम का वैलेंसी क्या होता है, एच ई, मरकरी का वैलेंसी क्या होता है, एच जी, कॉपर का वैलेंसी क्या होता है, सी you, calcium का वैलेंसी होता है सी ए, फास्फोरस का वैलेंसी होता है पी, और लीड का वैलेंसी होता है पी बी। तो आप लोग इसको देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पर अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा होगा। अब कुछ क्वेश्चन है क्या कि ट्रू और फॉल्स है, मतलब सही और गलत में आपको जज करना है। तो इसके लिए आप लोग क्या करेंगे कि थोड़ा सा आप लोगों को मेहनत करना होगा, ज़्यादा नहीं करना होगा, है ना। आप लोग स्क्रीन को देखते रहे अच्छे तरीके से। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जो भी टॉपिक है वो मैं सारा का सारा क्लियर। तो चलिए आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, है ना। तो यहाँ तक हो गया। तो चूज़ द करेक्ट ऑप्शन का भी मैंने पहला क्वेश्चन आपको बता दिया। चलिए दूसरे क्वेश्चन से हम लोग आते हैं, है ना, कि दूसरा क्वेश्चन जो है आपका क्या है। तो दूसरे क्वेश्चन को भी देखने के लिए हम लोगों को करना क्या होगा कि करना होगा हम लोगों को एक काम। तो थोड़ा सा आप लोग स्क्रीन पे बने रहें, मैं बहुत जल्दी आप लोगों के पास फिर से बैक आ रहा हूँ, है ना। वो स्क्रीन पे थोड़ा प्रॉब्लम आ गया है। चलिए तो आप लोगों को अब फिर से दिखाई देगा आपका पेज जो खुला हुआ था, है ना, फिर से आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, मैं उम्मीद करता हूँ।
कि आप लोगों को करना क्या है, तो आप लोगों को यही पेज देखना है। अब जो है आप लोगों को मैं फिर से लेके चलता हूँ सवाल नंबर सेकंड पे। सवाल नंबर सेकंड में जो है लिखा हुआ है कि which of the following is a divalent radical. तो अभी तुरंत मैंने बताया क्या, सल्फेट, सल्फेट का जो होता है आपको क्या होता है, वैलेंसी तो होता है दो, इसीलिए इसको कहा जाता है डाइवैलेंट रेडिकल। फिर मैंने आपको ये भी बताया कि सल्फर का वैलेंसी यहाँ कितना होगा, दो, और ये होगा तीन। इसके अलावा ये जो मैंने आपको अभी बताया ट्रू फॉल्स से अब हम लोगों को चलना है, मैच the following मैंने आपको बता रखा है। यहाँ देखिए हाइड्रोजन का वैलेंसी क्या होता है वन, तो सही है, तो मैंने लिखा है ट्रू। ऑक्सीजन का वैलेंसी क्या होता है टू, तो यहाँ भी सही है, मैंने लिख दिया है ट्रू। आयरन का सिंबल आई होता है, तो नहीं, यहाँ गलत है। आयरन का सिंबल क्या होता है, एफ ई होता है, तो मैंने यहाँ लिख दिया है फॉल्स। आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। सिल्वर का जो सिंबल होता है वो क्या होता है, एजी, है ना। क्यों? क्योंकि सिंबल का जो नाम होता है वो होता है अर्जेंटम। सिंबल का जो नाम है वो होता है क्या, अर्जेंटम, जिसके कारण उसका सिंबल जो होता है होता है एजी। लिखा हुआ है कि अगर कैल्शियम का वैलेंसी टू हो, कैल्शियम का वैलेंसी कितना हो तो टू हो, और क्लोरीन का वैलेंसी वन हो, तो क्लोरीन का वैलेंसी अगर वन हो तो ट्रांसपोज होकर जो फॉर्मूला बनेगा तो वो बनेगा C A C L two, जबकि यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है C A two C L, तो ये भी क्या है, फॉल्स है, आंसर में लिखा हुआ है। अगर जिंक और ऑक्सीजन दोनों का वैलेंसी दो है तो बताइए क्या जिंक ऑक्साइड का फॉर्मूला जेड एन ओ होगा? तो आप देख सकते हैं कि जेड एन का वैलेंसी भी दो और ओ का वैलेंसी भी दो, तो फॉर्मूला बनेगा Z N two O two, है ना। टू से टू कॉमन फैक्टर कटेगा तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, जेड एन ओ। तो इसका मतलब ये वाला मेरा क्या है, ट्रू है, है ना। अब चलिए आगे चलते हैं कि कुछ एलिमेंट्स के, कुछ कंपाउंड्स के नेम लिखे हुए थे यहाँ पर, और आपको उसके एवज में क्या लिखना था, तो आपको उसका फॉर्मूला लिखना था। क्या लिखना था, फॉर्मूला। लिखा हुआ है कि write the formula of each of the following compound. तो पहला है वाटर, वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। फिर है कैल्शियम ऑक्साइड, इसका फॉर्मूला क्या होता है, सी ए ओ। फिर है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका फॉर्मूला क्या होता है, सी ओ टू। फिर है कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका फॉर्मूला क्या होता है, सी ओ। इसके बाद है मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका फॉर्मूला होता है एम जी ओ। इसके बाद है हाइड्रोजन क्लोराइड, फॉर्मूला होता है एच सी एल। फिर है सोडियम क्लोराइड, फॉर्मूला होता है एन ए सी एल। फिर है पोटेशियम क्लोराइड, फॉर्मूला होता है के सी एल। फिर है मैग्नीशियम क्लोराइड, इसका फॉर्मूला होता है एम जी सी एल टू, है ना। इसके बाद आते हैं तो लिखा हुआ है जिंक क्लोराइड, तो इसका फॉर्मूला होता है जेड एन सी एल टू, है ना। इसके बाद है nitric acid N H O three, है ना। नाइट्रिक, फिर है sodium nitrate N A N O three, sodium carbonate N A two C O three, है ना, potassium carbonate K two C O three और calcium carbonate C A C O three. यहाँ होता है आपका पहला लेसन खत्म। लेकिन अभी अब आप लोगों को क्या करना है कि होमवर्क में होमवर्क में आपको आज ही शाम तक फेयर कॉपी बना के भेजना है और साथ में फेयर कॉपी के साथ में आप लोगों को जो मैंने मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखने को दिया था उसका भी अभी तक आप लोगों ने नोट्स नहीं भेजा है बनाकर। तो आज शाम शाम तक आप लोग क्या करेंगे कि आज आप लोग नोट्स बना के भेजेंगे और इसी तरीके से आप लोग घर पे पढ़ाई करते रहेंगे। मैं कोशिश करूंगा आपको पढ़ाते रहने का और भी कोशिश करूंगा और बेहतर करने का। तो आज के लिए आप लोगों को यहीं तक रोका जाता है। घर पे रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। Thanks.